समस्कार दोस्तों आज मैं आपको ऐसे आपके बारे में बताने वाला हूँ जिससे आप लिखा हुआ टेक्स्ट या फिर वाट्सप पर आए हुआ मैसेज डिरेक्टली स्पीज में कंवर्ट कर सकते हैं तो चले शुरू करते हैं पहला स्टेप है प्लेश्टर खोल लिजिए प्लेश्टर खोल लिया उसमें आप टाइप कीजिए कैपिटल में T2S सर्च कर लिजिए जो भी पहला आप्शन है उसको इंस्ट्रॉल कर लिजिए मैंने इंस्ट्रॉल कर लिया है अब ओपन कर लेते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने टाइप करा हुआ है सब्सक्राइब मैं चैनल अब मान लिच आपको हिंदी का कुछ ध्री डाइप करना है तो अ comigo के पर चेंज करती prioritize है कि अब मैं इसको हिंदी माटाइप करेता हूँ नमस्कार दोस्तों आप सुन सकते हैं दुबारा सुन लीजिए इसने बोला नमस्कार दोस्तों और मान लिजिए आपको अगर आपका वाट्सेप पर आया हुआ हिंदी का मेसेज बढ़ना है तो उस एप में आपको हिंदी लैंगविज चूज करनी है T2S वाले आप में अब मान लीजिए इधे एक मेसेज है हिंदी में आया हुआ यह वाला इसको हमें सुनना है तो कॉपी पर दबा दिया अब इस पर दबा दिया सुन सकते हैं आप अब मान लीजिए को इंग्लिश में सुनना है इसको स्टॉप कर देता हूँ आपको इंग्लिश में सुनना है तो दुबारा T2S वाला है पर जाईए यहाँ से चूज करिए इंग्लिश अब इसको मेल चूज कर देते हैं फीमेल भी चूज सकते हैं तो फीमेल बोलेगी चलो हम यह सुनते हैं कॉपी दबाया इस अप्शन पर दो देशकते हैं यह बोल रहा है तो यह लिखा हुआ है इंग्लिश में और इसमें सेज भी कर सकते हैं देख लेते हैं कैसे सेफ करना है ओडियो को यूट्यूबर इसके लिए बहुत फायदी मन रहेगा ऐसे करेंगे तो इसको कॉपी कर दिया टीटुस वाले एप में गए हिंदी में था तो इसको हिंदी चूज कर दिया यह से इसको कट कर देता हूँ पेस्ट कर दूंगा जो हमने कट किया था रहु लगी बार हमारी सरकार आईगी तो पूरे खेपने और अब यह तीन नंटिया देख सकते हैं इस पर दबाई है एक्सपोर्ट एज ओडियो फाइल पर दबाई है काम नहीं करना पड़ेगा रिंग्रिंग किसान अभी को मा में एक्सपोर्ट एज ओडियो फाइल पर दबा दिया तो फिर हम आप चलो यहां पर लिख देते हैं हिंदी हिंदी इंग्लिश में लिख देंगे हिंदी हिंदी.wav सेव कर दिया देख सकते हैं आपर सेव हो रहा है एक्सपोर्टिंग ओडियो लिखा रहा है एलेफ्स टाइम कुछी देर में यह सेव हो जाएगा जलिखा आगया एक्सपोर्ट अडियो ड़न ओके दवा दीचिए अगर आपको सुनना है यह देखना है वह कहां पर से हुआ फायर मेरेजर में चाहिए उड़ा सर्च कर लिए जिस नाम से हमने सेव किया था हिंदी के नाम से सेव किया था हिंदी.wav देख सकते हैं यह आप आ गया है अभी म्यूजिक के तो और पर कनवर्ट हो गया है इसको सुन दीचिए अब सुन सकते हैं आप जो हमने कॉपी पेश करके एक्सपोर्ट किया तो वही फाइल है तो आप भी ऐसे कर सकते हैं और में टाइम बचा सकते हैं झाल झाल